बिहार के बक्सर जिले में थर्मल पावर प्लांट के लिए जमीन अधिग्रहण के मुआवजे पर किसानों का प्रदर्शन उग्र हो गया। ग्रामीण बुधवार सुबह लाठी डंडे लेकर पुलिस और पावर प्लांट पर टूट पड़े। पुलिस की गाड़ियों में तोड़फोड़ कर उनमें आग लगा दी। प्लांट के गेट पर भी आगजनी की गई। पुलिस ने हवाई फायरिंग करके भीड़ को खदेड़ने की कोशिश की। दोनों तरफ से बीच बीच में पत्थरबाजी भी हो रही थी। चार पुलिसकर्मी घायल हो गए। ग्रामीण हटने के लिए तैयार नहीं है। इस कारण भारी पुलिस बल भी तैनात कर दिया गया। किसान पिचासी दिनों से विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। किसानों ने मंगलवार को प्लांट के मुख्य गेट पर ताला लगा दिया और धरने पर बैठ गए। उस समय पुलिस ने कुछ नहीं किया, लेकिन रात को पुलिस ने बनारपुर गांव में घुसकर मारपीट की। चार लोगों को गिरफ्तार कर लिया। वहां मौजूद एक शख्स ने घटना का वीडियो बना लिया। पुलिस की ज्यादती के विरोध में बुधवार सुबह लोगों का गुस्सा फूटा। ग्रामीण लाठी डंडे लेकर प्लांट पर पहुंच गए और हमला कर दिया। रात के वक्त किसानों को पीटा गया। इससे छात्र और किसान दोनों ही काफी उग्र नजर आए। बक्सर के मुफस्सिल थाने के चौसा में बनारपुर गांव के पास थर्मल पावर प्लांट लग रहा है। किसानों की जमीन अधिग्रहण की जा रही है। इसका विरोध ग्रामीण कर रहे हैं। मंगलवार रात साढ़े ग्यारह बजे गांव में पुलिस घुसी और घर में सो रहे किसानों के दरवाजे को जोर जोर से पीटने लगे। कुछ किसानों ने तो अपना दरवाजा ही नहीं खोला, लेकिन जिन किसानों ने अपना दरवाजा खोला उन पर पुलिस टूट पड़ी। ग्रामीणों का आरोप है कि इस दौरान महिलाओं और बच्चों को भी पुलिस ने नहीं छोड़ा। ग्रामीणों ने बताया कि पुलिस नरेंद्र तिवारी के साथ चार लोगों को गिरफ्तार कर कर ले गए हैं। पीएम मोदी ने 1320 मेगावाट के इस प्लांट की आधारशिला 9 मार्च 2019 को रखी थी। ग्रीनफील्ड सुपर क्रिटिकल टेक्नोलॉजी वाले इस प्रोजेक्ट की लागत लगभग 11,000 करोड़ रुपए है। इसे केंद्र और हिमाचल प्रदेश सरकार की संयुक्त स्वामित्व वाली एसजेवीएन यानी कि सतलुज जल विद्युत निगम बना रही है। बता दें कि अभी तक 75% काम पूरा हो गया है। इस प्लांट से 9,828 मिलियन यूनिट विद्युत उत्पन्न होगा। करार के अनुसार संयंत्र से उत्पादित बिजली का पिचासी प्रतिशत बिहार को ही दिया जाना है। लेकिन इस वक्त मामला उग्र हो गया है। मामले पर जैसे ही कोई अपडेट मिलेगी आपसे साझा करेंगे। आप बने रहिए इन खबर के साथ।